दोस्तों, Post Matric Scholarship जो मिल रहा है वो सभी को मिलना स्टार्ट हो चुका है, जो कि दस हज़ार अमाउंट के लिए आप आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। दोस्तों हम आप लोगों को बता दें, ये जो पोस्ट मैट्रिक के लिए आप अप्लाई करेंगे, जैसे अगर टेंथ पास आउट हो चुके हैं तो आपको इसके लिए वेबसाइट ओपन करना होगा megasoft dot Bihar dot N I C dot in. ये जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है, जिसमें कि आप लोगों को इकतीस सात तक ऑनलाइन आवेदन लास्ट डेट दिया गया है। इसमें आप 2022 वाला जितना भी है वो अप्लाई कर सकते हैं और जितना 2023 में पास आउट किया है वो सभी यहाँ पे अभी लास्ट डेट इसका नहीं निर्धारित किया गया, इसके लिए यहाँ पे आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम आप लोगों को दिखा देते हैं इसमें आवेदन करने के लिए क्या-क्या आप लोगों के पास होना जरूरी है। तो हम आप लोगों को दिखा दें कि जैसे अप्लाई फॉर ऑनलाइन 2022 वाले हम, हम क्लिक कर लेते हैं। आपको कोई सा भी वेबसाइट हमको यहाँ पे देख सकते हैं, मेधावृत्ति योजना अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति दोनों के लिए यहाँ पे चालू है। अब आप लोगों को हम बता दें जो जैसे अति पिछड़ा वर्ग में आता है तो उसके लिए अभी यहाँ पे फॉर्म नहीं खुला है और आप लोगों को हम बता दें बहुत जल्द आप लोगों के लिए भी यहाँ पे फॉर्म खुल, खुल जाएगा, जिसके माध्यम से आप भी अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम आप लोगों को 2022 के लिए अप्लाई करके दिखा देते हैं कि किस प्रकार से आपको आवेदन करना होता है। और दोस्तों इसका जो जरूरी सूचना दिया जाता है वो सूचना भी आप लोगों को पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आप लोगों का पैसा फिर नहीं आ पाएगा आप लोगों के अकाउंट में। यहाँ पे देख सकते हैं आवश्यक सूचना, सभी छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि जिनका भी आधार आपके बैंक से सीडेड मतलब डीबीटी है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर है, के लिए नहीं है, वो बैंक से तुरंत संपर्क करें, क्योंकि आधार सीडिंग से खाता के आधार लिंक अलग चीज़ें हैं। जिनका भी बैंक अकाउंट आधार के साथ सीडेड नहीं है उनका भुगतान नहीं किया जाएगा। जिसका मतलब ये जो बिहार सरकार के द्वारा जो पैसा दिया जाता है ये, ये डायरेक्ट आधार नंबर के अनुसार डाला जाता है, जिस वजह से आधार के साथ अगर जो भी बैंक अकाउंट आपका सीडेड होगा उसमें पैसा डायरेक्ट चला जाता है। और हम आप लोगों को बता दें जिसको यूजर आईडी और पासवर्ड मिल गया है उसको सात दिन के अंदर अंदर फॉर्म को फाइनल सबमिट करना अनिवार्य है। यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्म को फाइनल सबमिट करना अनिवार्य है। उनके बाद यहाँ पे अगर आप लोगों को कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह नहीं अपलोड किए हैं बिहार बोर्ड के अनुसार तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप बिहार बोर्ड के अनुसार आप कास्ट सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट जो भी है आप यहाँ पे अपलोड कर पाएंगे। इसके लिए आपको यहाँ पे बी आई सी बी का रजिस्ट्रेशन नंबर और साथ ही रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल के आपको वेरीफाई करना होता है। यहाँ से जाकर के आप आवेदन कर पाएंगे जो कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किया हो उसके लिए ये है। उसके बाद आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन तो आप लोगों के यहाँ student click here to apply का ऑप्शन शो कर रहा है। उनके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस, अगर आप लोगों को अप्लाई कर रहे हैं और गाइडलाइंस इनका पता नहीं है तो आप यहाँ पे इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना गाइडलाइंस पढ़ सकते हैं कि क्या इनका गाइडलाइंस है, क्या क्राइटेरिया है, जिसके माध्यम से आप अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए अभी साइट थोड़ा स्लो चल रहा है, जिसकी वजह से आप लोगों को थोड़ा बहुत परेशानी हो सकता है साइट को ओपन करने में। थोड़ा वेट कर लीजिएगा। वेट करने के बाद आप लोगों का जैसे साइट ओपन होता है तो इसमें पहले आपको न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन करना होता है। न्यू यहाँ पे देख सकते हैं वेबसाइट ओपन हो चुका है, जिसमें आप लोगों को पहला स्टेप दिया गया है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फर्स्ट में करना है, उनके बाद डिपार्टमेंट एंड बैंक वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद apply for scholarship and finalisation, उनके बाद डिस्ट्रिक्ट वेरिफिकेशन आप लोगों को यहाँ पे करना होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी आप लोगों को टेक मार्क मिलता है उस सबको आपको चेक मार्क कर लेना है। चेक मार्क करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे करेंगे तो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन यहाँ पे आपको आ जाएगा, जिसमें आप लोगों यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर, स्टूडेंट का नाम, date of birth, total mark कितना प्राप्त हुआ है दसवां में, उनके बाद श्रेणी कौन सा है, उनके बाद आप लोगों को डिवीजन कौन सा आया, फर्स्ट डिवीजन है या सेकेंड डिवीजन है। उनके बाद आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं मैरिड ऑप्शन शो कर रहा है कि शादीशुदा है या बिना शादी का। उनके बाद यहाँ पे आधार पे जो नाम है वो और जेंडर आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। उनके बाद आधार नंबर डाल के डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करके मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर डाल के प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिसके बाद आप लोगों को सारा डिटेल्स चेक करना है। उनके बाद आप सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे जाति या निवास का वेरिफिकेशन होता है, वो करने के बाद आप लोगों को सबमिट जब हो जाता है तो आप लोगों को पाँच से सात दिन का वेट करना होता है। उनके बाद आप लोगों के मोबाइल पे आईडी पासवर्ड आ जाता है। आईडी पासवर्ड आने के बाद कैसे अप्लाई होता है वो उसका वीडियो पोस्ट मैट्रिक वाला का आ चुका है, उस पर जा करके आप लोग देख सकते हैं। तो मिलता है आप लोगों से नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तक जय हिंद, टाटा बाय बाय।